हेलो एंड वेलकम दोस्तों Realme ने एक ब्लॉक पोस्ट करा है जिसमें बताया गया है कि Realme 8 को लेटेस्ट अपडेट मिल गया है जिसमें कुछ बग फिक्स हुआ है और इंप्रॉम्मेंट हुआ है इस अपडेट में DRE अपडेट भी मिल गया है यानि Dynamic RAM Expansion अपडेट में सिस्टम पर्फॉम्मेंस को Optimize करा गया है और Stability Improvement आपको देखने को इसमें मिलेगा इस Scroll बार में एक दिक्कत थी कि कभी-कभी ये Disappear हो जाता था File Manager में उस प्रॉब्लम को इस अपडेट में Solve कर दिया गया है Photo App में आप देखेंगे कि इसमें अच्छा कासा अपडेट हुआ है Screen Flicking का Issue आता था जब कभी भी हम फोन को रोटेट करते थे फोटो देखने के लिए तो Screen Rotation जो था Locked हो जाता था इस चीज को भी Fix कर दिया गया है Third Party Apps जो थे उसमें आप फोटो की editing नहीं कर पाते थे लेकिन अब ये editing आप कर पाएंगे आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपसे request है कि अपने smartphone की OTA update की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और bell icon जरूर दबाएं चलिए अब आगे बढ़ते हैं इस जुलाई 2021 का Android security patch मिल जाएगा अपडेट का version number ध्यान से नोट करके रख लीजे size update की अभी तक company ने mention नहीं करी है ठीक है ये एक incremental update है इसलिए सबको एक साथ नहीं मिलेगा manually इसको कैसे check करना है steps screen time Realme ने officially GSM Arena website को confirm कर दिया है कि Realme 8 Pro को भी ये DRE update मिलेगा लेकिन ये confirm नहीं है कि कब तक मिलेगा तो दोस्तो वीडियो पसंद आई हो तो like करें, channel subscribe करें और bell icon जरूर दबाएं